नमस्कार दोस्तों, आप सभी दर्शकों को गणतंत्र दिवस पर बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। मैं अविनाश कुमार, जे एस एस्ट्रोवास्तु का फाउंडर, आप सभी दर्शकों का हमारे चैनल में अभिनंदन करते हैं। आज का हम विषय है जो वही विदेश यात्रा जो हम तीन बार से बनाते आ रहे हैं, उसी पर हम लोग और कुछ चर्चा करेंगे। साथ में कुंडली के साथ मिला के आपको दिखाएंगे किस प्रकार ये विदेश यात्रा के योग बनते हैं। आजकल सभी युवाओं का ख्वाहिश होता है कि वो भी विदेश जाकर खूब कमाए, लेकिन विदेश जाने का अवसर उन्हें मिलेगा या न या नहीं, ये उनकी किस्मत पर निर्भर करता है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार किसी व्यक्ति की कुंडली में ग्रहों की स्थिति और योग यह तय करते हैं कि यह व्यक्ति विदेश जाएगा या नहीं। यदि उनकी कुंडली में विदेश योग बलशाली नहीं है तो ऐसे व्यक्ति विदेश जाने की संभावना बहुत कम रहती है। दोस्तों, जिनकी कुंडली में विदेश योग कमजोर है, वैसे व्यक्ति विदेश जाकर वह सफलता नहीं प्राप्त कर पाते हैं जिनकी वो ख्वाहिश रखते हैं। साथ में हमें यह भी देखना है कि हम लोग विदेश में जो प्रवास होगा कितने समय के लिए होगा। इसके लिए हम लोग अपनी कुंडली में बारहवें भाव को देखते हैं, अर्थात बारहवें भाव में स्थित राशि को देखा जाता है। हम लोग अच्छी प्रकार जानते हैं कि तीन प्रकार की राशियां होती हैं, चर राशि, अचर राशि और द्विस्वभाव राशि। चर राशि मतलब जो हिलने डुलने वाला, जो परिवर्तनशील रहता है, वो चर राशि होगी। अचर मतलब अडिग, स्थिर, जो वो ठान लिया वो करके रहेगा, जहां वो जम गया वहां जम के रहेगा वो। और द्विस्वभाव मतलब ये ऐसी राशि होती है वो परिस्थिति के अनुसार अपने स्वभाव को चेंज करता रहता है। जहां उसे जरूरत पड़ता है वो चर की तरह प्रयोग में लाता है अपने आप को, जहां उसे अचर की जरूरत पड़ता है वह अचर की तरह प्रयोग में लाता है। अर्थात वो चर और अचर दोनों प्रकार के उनके गुण विद्यमान होते हैं। दोस्तों, तो ये हम लोग किस प्रकार देखते हैं विदेश यात्रा के लिए। यदि हमारे बारहवें भाव में यदि चर राशि है तो हम लोग कुछ समय के लिए ही हमें विदेश में प्रवास करना होगा। यदि हमारे बारहवें घर में अचर राशि है तो हमें लंबे दिन, बहुत दिनों के लिए हमारा विदेश में प्रवास होगा। यदि दुस्वभाव राशि यदि हमारे बारहवें घर में है तो वैसे व्यक्ति, वैसे जातक का विदेश आना जाना लगा रहेगा। दोस्तों, साथ में हम लोग आजीविका के लिए जाना है विदेश, या हमें शिक्षा के लिए जाना है विदेश, या उच्च शिक्षा के लिए जाना है विदेश, ये सारे चीज़ हम लोग यदि मान लीजिए कोई व्यक्ति उच्च शिक्षा के लिए विदेश जा रहा है तो उसके लिए हम लोग नौवें घर को देखते हैं या नवमेश का देखा जाता है, उनका संबंध क्या बारहवें घर से बन रहा है। यदि हम लोग शिक्षा ग्रहण करने के लिए जाते हैं तो वो हम लोग पंचमेश से देखते हैं, क्या पांचवा घर हमारी शिक्षा को बताता है दोस्तों, उसका संबंध यदि बारहवें घर से बनता है तो हम लोग शिक्षा के लिए जाएंगे आपको। यदि हम लोग विदेश आजीविका के लिए, पैसे कमाने के लिए, धन प्राप्त करने के लिए जा रहे हैं तो हम लोग दसवें घर को देखते हैं। यदि उनका किसी प्रकार से संबंध बारहवें से बनता है तो हम आजीविका के लिए विदेश जाएंगे। साथ में बहुत लोगों का ये क्वेश्चन आता है कि हम विदेश कहाँ जाएंगे दोस्तों। दो तरह की कंट्री होती है, एक डेवलप कंट्री होती है दोस्तों, एक अनडेवलप कंट्री होती है। यदि हमारे बारहवें घर में शुभ ग्रह हैं, अर्थात गुरु हों, शुक्र हों, चंद्रमा स्थित हों, चाहे बुध स्वयं अकेला बैठा हो, तो ये सब शुभ ग्रह होते हैं। यदि बारहवें घर में है तो हम लोग डेवलप कंट्री में जाएंगे, अर्थात America, Canada, Australia, Germany, New Zealand इत्यादि हम लोग डेवलप कंट्री में जाएंगे। यदि उसी बारहवें घर में शनि बैठा हो या राहु बैठा हो या केतु बैठा हो, मतलब पाप ग्रह बैठे हैं, तो हम लोग अनडेवलप कंट्री हम लोग जाएंगे। तो यही सारे चीज आज हम आपको एक कुंडली के अनुसार समझाने की कोशिश करेंगे दोस्तों। यदि आप हमारे चैनल में नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया आपसे निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नीचे जो आपको लाल बटन दिख रहा है उसे दबाते ही एक बेल आएगा, बेल को दबाते ही नोटिफिकेशंस आपके ऑन हो जाएंगे। इससे क्या होगा कि जो हमारी नई नई वीडियो आपको समय पर मिल जाया करेगी दोस्तों। इसमें कुछ कोई पैसे भी नहीं लगते हैं दोस्तों, एक सेकेंड का काम होता है दोस्तों। सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल को प्रमोट कीजिए दोस्तों। साथ में हमने प्लेलिस्ट में जाइए मेरे चैनल में, मैंने बहुत सारे वीडियो वहाँ बना के रखा हुआ है, संतान के योग, सरकारी नौकरी के योग, आईएएस के योग, प्रशासनिक सेवा के योग, कुंडली मिलान, विवाह के योग इत्यादि मैंने प्लेलिस्ट में वीडियो बहुत सारे हैं, आप उसे देखिए।
और शिक्षा को ग्रहण कीजिए। साथ में इसे शेयर भी कीजिए कि आपके परिवार वाले, आपके दोस्त यार ये वीडियो देखकर अच्छी अच्छी जानकारियां प्राप्त कर सकें। किसी प्रकार के मन में त्रुटि है, शंका है तो आप हमसे भी कंसल्ट कर सकते हैं। मैं इस वीडियो में लगातार अपना नंबर शेयर करता रहूँगा, आप मुझे संपर्क करें, मैं इसका समाधान आपको अवश्य बताऊंगा दोस्तों। चलिए बात करते हैं। एक कुंडली देखिए स्क्रीन पर आ रही होगी दोस्तों। ये एक जातिका की कुंडली है। इनका जन्म 3 जनवरी 1999 पटियाला पंजाब में समय दोपहर के 12 बजे हुआ है। इनका एक ही क्वेश्चन है कि क्या मैं विदेश जा पाऊंगी और क्या मैं विदेश में सेटल हो पाऊंगी। तो सबसे पहले हमको क्या देखना, क्या इनके कुंडली में विदेश का योग बनता है कि नहीं बनता। मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था दोस्तों, विदेश का योग, चंद्रमा जो होते हैं वो हमारे नैसर्गिक ग्रह हैं विदेश के लिए। साथ में हम लोग बारहवें घर को देखते हैं। यदि हम लोग आजीविका के लिए जा रहे हैं विदेश तो हम लोग शनि को भी देखा जाता है कि शनि हमारे आजीविका के कारक हैं। साथ में हम दसवें घर को देखते हैं। यदि हम उच्च शिक्षा के लिए जा रहे हैं तो हमें गुरु को देखना है और साथ में हमको नौवें घर को देखना है, क्या उनका संबंध बारहवें से बन रहा है या नहीं बन रहा है। तब हम उच्च शिक्षा के लिए हम विदेश जाएंगे। हम किस माध्यम से विदेश जाएंगे इसके बारे में भी मैं आपको भी बता देता हूं। यदि आठवां घर का संबंध यदि हमारे बारहवें घर से बन जाता है तो हम लोग समुद्र के रास्ते से विदेश जाएंगे दोस्तों। और यदि हमारा चौथे घर से, सातवें घर से, दसवें घर से संबंध हमारा यदि बारहवें का बनता है तो हम लोग हवाई यात्रा से विदेश जाएंगे दोस्तों। साथ में वही है, यदि शनि का यदि ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, हमारे आठवें घर में स्थित होते हैं शनि और आठवें के कारक भी कहलाते हैं शनि, तब हम लोग समुद्र की यात्रा से जाएंगे। तो हम यहाँ इनकी कुंडली में देख सकते हैं दोस्तों, मीन लग्न की कुंडली है और इनकी कर्क राशि है दोस्तों। सबसे पहले हमें चंद्रमा देखना है। चंद्रमा देखिए कहाँ बैठे हुए हैं, वो अपने ही राशि में बैठे हुए हैं, कर्क राशि मतलब स्व राशि में बैठे हुए हैं और पंचमेश है दोस्तों। मतलब चंद्रमा मेरे बलशाली हो गए। अब हम लोग बारहवें घर को देखते हैं। बारहवें घर कौन सी? कुंभ राशि होगी दोस्तों।
कुंभ राशि के स्वामी कौन होते हैं? शनि होते हैं। शनि देखिए कहाँ बैठे हुए हैं, इनके दूसरे घर में शनि बैठे हुए हैं। दूसरा घर क्या होता है? हमारे परिवार का घर होता है। शनि का क्या काम है दोस्तों? सेपरेशन करना, पृथक करना, अलग करना हमें। तो शनि वहां बैठ के अपने परिवार से अलग हो रहे हैं, परिवार को अलग कर रहे हैं। साथ में वो अपनी तीसरी दृष्टि से चौथे घर को देख रहे हैं, अपनी सातवीं दृष्टि से आठवें घर को देख रहे हैं दोस्तों, और अपनी दसवीं दृष्टि से वो ग्यारहवें घर को देख रहे हैं। इस प्रकार शनि अपने परिवार से अलग हो रहा है और उनका संबंध बारहवें से, क्या कि बारहवें का खुद स्वामी शनि है, बन रहा है। तो ये एक विदेश यात्रा का योग, एक विदेश में सेटलमेंट का योग बनता है। साथ में बारहवें घर में देखिए कौन से ग्रह हैं, गुरु हैं, स्वयं लग्न और कर्म के स्वामी होकर बारहवें घर में बैठे हुए हैं दोस्तों। साथ में यदि आप देखिएगा तो इनकी राहु की दृष्टि बारहवें घर में पड़ रही है। राहु कहाँ बैठे हुए हैं? छठे घर में बैठे हुए हैं। छठा घर क्या होता है? हमारे नौकरी का होता है घर दोस्तों। तो ये जाति का विदेश जाएगी नौकरी करने के लिए और वहीं पर सेटल होगी, बहुत दिनों तक वो विदेश में रहेगी। यदि आप गुरु को देखिएगा तो गुरु अपनी पांचवी दृष्टि से चौथे घर को देख रहे हैं दोस्तों, अपनी सातवीं दृष्टि से वो राहु को देख रहे हैं, मतलब अपने नौकरी को भी देख रहे हैं, और अपने नौवीं दृष्टि से आठवें घर को देख रहे हैं दोस्तों। इस प्रकार एक विदेश का योग बनता। उसी प्रकार केतु भी बैठे हुए हैं, बारहवें घर में बैठे हुए हैं केतु। विदेश का मतलब क्या होता है दोस्तों? हम अपने परिवार से, अपने मातृभूमि से दूर जाना। आज के ज़माने में जैसे बहुत अच्छा कहा जाता, लेकिन आज से हजार साल पहले जब ज्योतिष शास्त्र का जब निर्माण हुआ था, उस समय घर से बाहर जाना लोग अशुभ मानते थे दोस्तों। अपने घर को छोड़कर कोई नहीं जाना चाहते थे, तो इसलिए विदेश उस समय खराब माना जाता था। यदि उस समय किसी को पनिशमेंट दिया जाता था तो उन्हें देश निकाला कहा जाता था। आज में कोई पनिशमेंट आपको सुन लीजिए, आज के डेट में कोई पनिशमेंट देश निकाला का नहीं होता है। यहाँ जो देश भाग जाते हैं, दूसरे देश भागते वहाँ से पकड़ पकड़ के लाया जाता है दोस्तों। जो उस जमाने में खराब था, आज इस जमाने में सबसे अच्छा हो गया दोस्तों। अब हम बात करते हैं कि हमारा समय कब आएगा विदेश जाने का।
या हम कितने दिन के लिए हमारा विदेश में प्रवास होगा। हमने बताया था हमें बारहवें घर को देखना, बारहवें घर में स्थित राशि को देखना है, वो राशि क्या चर है, अचर है या द्विस्वभाव राशि है। तो हम देख सकते हैं कि बारहवें घर में जो राशि है वो कुंभ राशि है। कुंभ मतलब ग्यारह नंबर। यदि आप काउंट करेंगे, मान लीजिए ये तीन उंगली हो गया दोस्तों, चर अचर द्विस्वभाव, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, अचर। कुंभ अचर राशि हो गई। अचर मतलब स्थिर राशि। तो ये जाति का लंबे समय के लिए विदेश में स्थिर रहेगी। और हम कब जाएंगे विदेश, ये भी बहुत सारे क्वेश्चन रहते हैं। तो इसमें हम कहना चाहते हैं दोस्तों, यदि हमारी दशा अंतर पर्यंतर तीनों यदि बारहवें घर से संबंध बताता है तो वो हमारा पिक टाइम रहता है विदेश जाने का। इस कुंडली में सबसे पहले आप देखिए कि कौन कौन से ग्रह का संबंध बारहवें से बन रहा, साथ में चंद्रमा। चंद्रमा नैसर्गिक ग्रह होते हैं विदेश यात्रा के। हम इस कुंडली में देख सकते हैं सबसे पहले शनि, कहीं समय शनि का वो घर है, कुंभ राशि है, उसमें उसके स्वामी शनि होते हैं। दूसरा उसमें कौन कौन बैठे हुए हैं, देखिए गुरु बैठे हुए हैं, केतु बैठे हुए हैं, तीन ग्रह हो गए। राहु देखिए उसे देख रहे हैं, चार ग्रह हो गए। यदि आप मंगल को भी देखिएगा तो मंगल अपनी दृष्टि से चौथी, सातवीं, दस, आठवीं दृष्टि से गुरु के घर को देख रहे हैं और शनि को डायरेक्ट देख रहे हैं। तो मंगल क्या है, मंगल देखिए सातवें घर में बैठे हुए हैं। तो इस प्रकार हमारे जो नौ ग्रह में से पांच ग्रह का संबंध बारहवें घर से बनता है। जब इन ग्रहों का कभी भी दशा अंतर प्रंतर में जब आएगा तो उस समय जातक विदेश जाएगा दोस्तों। इसी प्रकार आप अपनी कुंडली को देखिए, अपने बारहवें घर को देखिए दोस्तों, साथ में दूसरे घर को भी देखिए, चौथे घर को भी देखना पड़ता है दोस्तों। चौथा घर हमारा मातृभूमि का है, यदि उसमें किसी भी राकेश अर्थात राहु केतु शनि का प्रकोप पड़ रहा हो, युत बैठे हुए हो, किसी ग्रह के साथ युति हो या दृष्टि पड़ रही हो, तो ये तीनों ग्रह हमें क्या करते हैं, सेपरेटिव प्लेनेट कहलाता है। ये सेपरेट करते हैं हमें परिवार से, घर से। तो इनकी बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ती है विदेश यात्रा योग में। तो हमें आशा है दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगे तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ में लाइक और शेयर करना कदापि ना भूलें दोस्तों। इसी प्रकार हमसे आप बने रहें, हम मेरे हमारे चैनल सब्सक्राइब करें। मैं नए नए वीडियो, नई नई जानकारियाँ आपके साथ शेयर करता रहूँगा। जय माता दी, धन्यवाद।